आज से चपल रखने की सारी प्रॉब्लम आपकी खतम होने वाली है। घर के बाहर जब कुछ इस तरहे से चपल रखे होते हैं ना तो बिल्कुल अच्छे नहीं लगते हैं। और ऐसे कमाल के हैट जो आपकी लाइफ को बहुत ही असान बना देने वाले हैं। वीडियो बहुत यूसफुल है तो वीडियो को एंड तुक जरूर दिखिएगा। चैनल पर पहले बार आही गया हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दिशिएगा। चले बढ़ते हैं आज की पहले यूसफुल टिप के लिए। पहला यूसफुल टिप है मेरा कपड़ों के लिए कि तो हमार को भी जरूर जाना चीए कि आपके घर में इस तर्के के अगर टुकड़े पड़े रहते है न तो बहुत ही काम में आ सकते हैं तो इस खप्ड़े को मैंने कुछ चोकोर साइज में से लिया है जैसे कि आपको दिखाना चाहूंगी मेरे हातों से ही इसे शिला है को इसम्य से तो यहां एक तरफ मैंने हातों से स्ट्रेचिंग करी है और दूसरी तरफ यानि कि इसका एक हुस्सा जहां पर आप लेज देख सकते हैं उस वाले हिस्से को मैंने खुला रखा है जिसे कि मैं आपको इसे पलटा के दिखा रही हूं बिल्कुल इसी तरीके से आपके पास कोई वैसे तो आप इसका यूस बहुत तरीके से लेज सकते हैं अगर कपड़ा है तो यूस तो बहुत तरीके से आ सकता है पर सबसे यूसफुल तरीका मैं आपको बताने वाली हूं तो हमारे घर में होते हैं सालेंडर ये देखने में सुन्दर रही लगते हैं बहुत लोगों क कवर बन गया, यह पर्मानेंट बने बना के रेडी किया है, जब भी मेरे घर सलेंडर आता है, तो मैं इस कपड़े को डाल देती हूं, और यह देखने में काफी अच्छा लगता है, तो कोई सा भी ऐसा कपड़ा है, पुराने डुपट्टा हुआ, पुरानी बेट्शीट हु जिससे हमारा घर ना सुन्दर लगे, तो छोटा सा ट्रेक आप भी यूज़ जरू करिएगा, चले बढ़ते हैं अग्लेस फुल हैक के लिए, तो हमारे घर में क्या होता है, होती है लाल मिर्च, लाल मिर्च तो हम यूज़ कर लेते हैं, पर इसका डंठल का हम जाद तर पेड़ बोधे हैं, तो इस वाल ट्रेक को आप जरूर यूज़ करके दिखिएगा, तो दिखिए कभी का बार क्या होता है, कि जो हमारे घर में पोधे रखे होते हैं, प्लांट रखे होते हैं, या कोई पेड़ है, तो उनकी पत्या ना बहुत जल्दी कीड़े खाने लग या नहीं हमें पता नहीं चलता है कि किस कीड़े ने से खाया है, जैसे कि कठल का मेरे पास बेड़ है, यह लबगो 5 साल का बेड़ है, बहुत इसकी जो ग्रोथ होती है, धीरे-धीरे होती है, पर जब यह खराब होने लग जाती है, इसकी पत्या तो इसके लिए आप होती है, यह खराब होती जा रही है, इसके जड़ के आसवास लगने वाले कीड़े हैं, जो हमें नॉर्मल आखों से नहीं दिखाए देते हैं, चले बढ़ते हैं, अगली यूसफुल हैक के लिए, तो हमारे घर मेरा कुछ इस तरीके से डुपट्टे होते हैं, यानि कि और थोड़ा साइज में बढ़ा हो, लगभग तेर से दो मिटर की साइज का हो, यहाँ पर यह दुपट्टा है, मेरे पास इस पर दाग लगया है, और यह किसी तरीके से काम में नहीं आ रहा है, इसका में कुछ और बढ़ाओं के पर फिलाहल मेरे मेरे पास एक साड़ी भी तो जितना बड़ा मुझे और बनाना है, उसके लिए लगभग मैंने यहाँ 1.5 मिटर की साड़ी का टुकड़ा लिया है, तो इस तरीके से हमने फोल कर लेना है, बढ़या से, जैसे कि मैं कर रहा है, बिल्कुल आपने स्टेप पाई स्टेप इसको ऐसे ही बनाना है, और इ कुछ इस तरीके से हमने इसे यहाँ पर धागे से सिलना है, आपके पाई मसीन है, तो आप वो कर सकते हैं, नहीं तो यहाँ आथ से भी बहुत असानी से हो जाएगा, यहाँ पर आप पेइन मारकर ले सकते हैं, और कुछ इस तरीके से आपको लाइन बनाना ही, लगभग बड़ा टाका लगा के इसे सेल लेना है, और देखिए, यह बहुत अच्छा है ना, ओर्गनाइजर बनके रेडी हो गया है, इस ओर्गनाइजर का यूज देखने के बाद आप इसे ज़रूर बनाना चाहेंगे, क्योंकि यह बहुत ही सस्ता और जुगाडू वाला आइडि यहां पर जो हमने थोड़ी थोड़ी गेप में इनकी सलाई करी थी, उसमें अराम से आपकी जो सेंडल है यह आ जाएगी, तो यहां मैं अपनी सेंडल रखी हूँ, इसके बाद में यहां पर बच्चों के भी सूज रखने वाली हूँ, अपने खुद के भी और घर में जित इसे भी रखके आपको दिखा रही हूँ, इसी तरीके से, यह बहुत आसानी से इसके अंदर चला जाएगा, वो पता है इसमें सबसे अच्छा फाइदा क्या है, इसमें धूल मिटी नहीं जाएगी, किसी तरीकी का कीड़ा मकोड़ा, जूती चपल के असपस बिल्कुल नह है कि आपकी जूती चपल में किसी तरीकी की धूल मिटी लग रही है, तो देखिए है मेरे पास बच्चों की छोड़ी चोड़ी से, यह भी में रख रही हूँ, क्योंकि कुस अंदर से ऐसी है मेरे बच्चों की छोटी हो चुकी है, अभी वो पहन नहीं रहे है, या मुझे किसी को देना है, तो होता है ना हम सूस्टेंड में पटक रखते हैं, सूस्टे कभी देंगे देंगे, पर वो इसी तरीके से सूस्टेंड में काफी जगा ले लेती है, और सूस्टेंड भी काफी महंगा आता है, घर में रखने में वो जगा भी काफी लेता है, तो कपड़ तो यह वाला ट्रिक आपको बहुत ही पसंद आएगा और आप इसे जरूर ट्राइआउट करके देखना चाहेंगे तो आपको कपड़े से सू स्टैंड बनाने बाला आइडिया कैसा लगा कमेंट जरूर कीचेगा वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक और शेय जरू कर दीचेगा